चलिए अब आप आते हैं हॉबीज पर। हमेशा याद रखिएगा, try to understand the point. कभी आपने इस बात पे आश्चर्य नहीं किया? दोस्तों समझिएगा, ये वीडियो सीरीज रटी रटाई बातें करने के लिए नहीं है, समझ रहा है? ये वीडियो सीरीज वो नहीं है कि हम आपको चार बात चार क्वेश्चन बताएंगे और उनके आंसर बता देंगे। हम उसके पीछे का कॉन्टेक्स्ट आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उसके पीछे का पर्पस समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और याद रखिएगा, अगर आपको ये स्किल्स आ गई तो आप कुछ खुद क्वेश्चन का आंसर भी फ्रेम कर पाएंगे, पहली बात। दूसरी बात, अगर कोई अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछ लिया जो आप प्रैक्टिस करके ही नहीं गए हैं, लेकिन आपको फ्रेम करना आता है, आपको लॉजिक आता है, तो आप क्या करने वाले हैं, आप तुरंत उसका क्वेश्चन का आंसर देने में, एक तो आप कॉन्फिडेंस लूज नहीं करेंगे, आप नर्वस नहीं होंगे और उसका क्वेश्चन का आंसर देने में भी सक्षम होने वाले हैं। अब आप बताते हैं अपनी hobbies, what are your hobbies, या आप अपने इंट्रोडक्शन में ही अपनी हॉबीज बताते हैं। दो चीज़ें समझिएगा, जब एज ए स्टूडेंट, जब मैं एक स्टूडेंट था, पता है, जब कोई ये क्वेश्चन प्राइवेट सेक्टर में मैं उस समय जॉब के इंटरव्यू के लिए गया तो मुझसे क्वेश्चन पूछा गया what are your hobbies. तो पता मेरा पहले इंटरव्यू में पहला थॉट मेरे दिमाग में क्या आया, क्या मेरी हॉबीज का इन्हें क्या करना है भाई, इस जॉब के लिए मेरी हॉबीज पूछ क्यों रहे हैं ये, हॉबीज का आखिर इंटरव्यू में काम क्या है। अब मैं आपको बताता हूं काम क्या है। बेसिकली जब आप हॉबीज बताते हैं, हमेशा याद रखिएगा, हर काम से एक सेट ऑफ स्किल्स डेवलप होती है हर किसी भी व्यक्ति के अंदर। आपको लगता है बेसिकली आप हॉबीज बता रहे हैं, पर इंटरव्यूअर हॉबीज नहीं सुन रहे होते, इंटरव्यूअर सुन रहे होते हैं वो सेट ऑफ स्किल्स। जैसे आपने कहा I love playing chess, तो आपको लगा मैंने बोला I love playing chess, लेकिन पता है इंटरव्यूअर ने क्या सुना है, चेस खेलने वाले के अंदर दो तीन कैरेक्टरिस्टिक्स या सेट ऑफ स्किल्स डेवलप जरूर होंगी। पहला पेशेंस, जो भी चेस खेलता होगा उसके अंदर धैर्य बहुत होगा, उसके अंदर पेशेंस बहुत होगा। दूसरा प्लानिंग, तीसरा तीसरा विजन, चौथा स्ट्रेटजी। भाई जो चेस खेलता है ना, वो एक चाल चलने से पहले चार चाल सोच लेता है कि इसके बाद ये चलेगा, इसके बाद वो वो चलेगा। तो एक्चुअली आपने चेस बोला है, सामने वाले इंटरव्यूअर ने चेस नहीं सुना, उसने सुना है पेशेंस इसके अंदर होना चाहिए, इसके अंदर स्ट्रेटजी होनी चाहिए, इसके अंदर विजन होना चाहिए, इसके अंदर प्लानिंग का गुण होना चाहिए। वो सेट ऑफ स्किल्स सुनते हैं। जब आप कहते हैं ना I love playing cricket, तो वो क्रिकेट नहीं सुनते, वो सुनते हैं दो तीन बातें। क्या अगर ये क्रिकेट खेलता होगा तो ये अकेला बैठ के तो क्रिकेट नहीं खेलता होगा, ग्यारह इसकी टीम में होते होंगे, ग्यारह सामने वाले की टीम में होंगे होते होंगे, यानी ये पब्लिक डीलिंग जानता है, ये लोगों से कम्युनिकेट करना जानता है। दूसरा, जब क्रिकेट खेलता होगा तो कई बार हम दोपहर में भी क्रिकेट खेलते हैं, 40, 42, 44 डिग्री का टेम्परेचर होता है, यानी ये एडवर्स सिचुएशन में काम करने में बहुत सक्षम है। तीसरा, ये टीम स्पिरिट में बिलीव रखता है। क्यों? क्योंकि क्रिकेट अकेले तो खेली नहीं जाती, तो आपको क्रिकेट क्रिकेट सुनाई देती है, लेकिन सामने वाले को सुनाई देता है टीम स्पिरिट, सामने वाले को सुनाई देता है कि ऑब्जेक्शन हैंडलिंग, सामने वाले को सुनाई देता है और सिचुएशंस में आपकी कॉप अप करने की कैपेबिलिटी, सामने वाले को सुनाई देती है पब्लिक डीलिंग। तो जब भी आप कोई भी हॉबीज बताएं जेन्युइन हॉबीज बताइएगा, पहला पॉइंट। बस कोशिश ये कीजिएगा उन हॉबीज का मैसेज ये जाना चाहिए कि एज अ टीचर आपके केस में ये हॉबीज आपको वैल्यू ऐड करने वाली हैं, ऐड ऑन करने वाली हैं, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट, हालांकि मैं इस विषय पे तो नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, लेकिन इतना जरूर याद रखिएगा, मैं I can guarantee you, ये जो इंट्रोड्यूस योरसेल्फ वाला क्वेश्चन होता है, एक्चुअली इसकी एक सबसे बड़ी खूबी बताऊं, ये आपके हाथ में बैटन देता है। ये क्वेश्चन, ये स्टीयरिंग इंटरव्यू की आपके हाथ में दे देता है। आप चाहें तो इसी क्वेश्चन से पूरा इंटरव्यू ड्राइव होना शुरू हो जाएगा। I can guarantee you, उनका अगले वाला जो क्वेश्चन होगा आपके इंट्रोड्यूस योरसेल्फ से होगा, ये मैं जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं। तो अगर आप देखें, एक बात और समझने की कोशिश कीजिए, हम इंटरव्यू में डरते हैं, मेरा कहना है क्यों डरते हैं? मुझे इंटरव्यू के बारे में सबसे पसंदीदा बात क्या लगती है, इंटरव्यू में ऐसा कुछ पूछा ही नहीं जाता जो आपको आता ना हो। इंटरव्यू में रॉकेट साइंस पूछी ही नहीं जाती, वो पूछ रहे हैं इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। अब क्या वो आपसे ये एक्सपेक्ट भी नहीं करते हो कि आप 20, 22, 23, 25, 28 साल के हैं, आप अपने बारे में इंट्रोडक्शन भी नहीं दे सकते? क्या वो आपसे ये उम्मीद, और क्या इसमें आपको पूछना पड़ेगा, गूगल करना पड़ेगा, यार मेरे बारे में क्या बताना है, मेरे बारे में क्या बताना है? यानी ये तो क्वेश्चन ही नहीं है। ये क्वेश्चन तो सही बताऊं आपको कंफर्टेबल करने के लिए आपको ड्राइव कर सकते हैं पूरे इंटरव्यू का आप इसी क्वेश्चन के बेस पर। आपसे पूछते क्या है वो बताइए, बताइए what are your hobbies, तो ये तो आपको अपनी हॉबीज बतानी है। आपसे पूछेंगे अच्छा अच्छा बताइए why why do you want to join KVS, अब बताइए, ये तो आपसे पूछा why do you want to join KVS, आप केवीएस ज्वाइन क्यों करना चाहिए, इसमें नॉलेज की जरूरत कहां से पड़ गई, इसमें आपको प्रिपरेशन की जरूरत कहां से पड़ गई, आपको इसमें ऐसी कौन सी बात है जो आपको कहीं सर्च करनी पड़ेगी, और मैं क्यों ज्वाइन करना चाहती हूं केवीएस। <laughs> आप कभी इंटरव्यू के क्वेश्चंस को देखिएगा ध्यान से, बड़े गौर से सुनिएगा, उसमें कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होता जो आपका बिहेवियरल क्वेश्चन ना हो। वो सिंपल आपकी ही बातों में से क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं, बस वो ये जानना चाहते हैं जो आप बोल रहे हैं वो आप मीन भी करते हैं या नहीं, वो आप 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 जो बोल रहे हैं आपकी कथनी और करनी में तो अंतर नहीं है, बस ये इंटरव्यू में चेक होता है। तो आप जो भी आंसर दें, आप कुछ संभावित, कुछ पॉसिबल क्वेश्चंस की एक लिस्ट बना लीजिए, उनके कुछ पॉसिबल आंसर सोच लीजिए, उन्हें मॉक इंटरव्यू में जाके प्रैक्टिस कर लीजिए। उनमें से चार पांच क्वेश्चंस तो आपसे उन मॉक इंटरव्यू में भी पूछे जाएंगे, जो मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि आप रियल मॉक इंटरव्यू में जाइए, जो क्वेश्चंस वहां से बच जाएं उनसे प्रैक्टिस कर लीजिए आकर टीचर्स के साथ या अपने दोस्तों के साथ या खुद से प्रैक्टिस कर लीजिए, और फिर आप कमाल देखिएगा। तो जो मैंने आपको गोल्डन रूल दिया है वो गोल्डन रूल याद रखिएगा। गोल्डन रूल ये कहता है, सामने वाला कोई भी क्वेश्चन पूछे आपको सुनना है why should we select you, और उसी के हिसाब से आप अपने आंसर फ्रेम करिएगा।